नमस्कार, मैं हो ससी, संध्या समाचार में आपका स्वागत है, आए जार्खन के दिन भर की खबर जानते हैं पुलिस ने बम को डिफ्यूज कर सर्च अभियान जारी रखा है, वहीं दूसरी तरफ एक अन्य घटना में पच्छमी सिम्हुम जीले में ही कोबरा इंस्पेक्टर आईडी की चपेट में आने से घायल हो गया जनकारी के अनुसर, पोड़ा हाट अन्मंडल के नक्सल परहावीत, गोईल के राथाना छेतरे के कोईंडा पंचायत अंतरगत, गीति लिपी गाउं में CRPF 60 बटालियान जार्खन पुलिस के साथ मिलकर नक्सलियो के बिरूद सर्च अभियान चला रही थी उसी दरान पुलिस को नुक्सान पहुचाने के लिए बिचाया गदस आईडी बरामत कर लिए गए हैं, पुलिस ने सभी आईडी को बरामत कर फिर से सर्च अभियान में जुट गई है कॉंग्रेस ने जार्खन के लिए पी एसी का किया गठन, कॉंग्रेस ने सनिवार को अपनी जार्खन इकाय के लिए 26 अजसिये रायनीतिक मामलोक की समीती पी एसी का कठन किया है और 11 उपाध्यक्षो समेत कई वरिष्ट पताधिकारियों की न्युक्ति की कॉंग्रेस अध्यास मलिकार जुन खडगे ने जार्खन परदेश कॉंग्रेस कमिटी के लिए 11 उपाध्यक्षो 35 महासचिवों और 82 सचिवों की न्युक्ति को स्विक्रिती पतान की है कॉंग्रेस ने जार्खन इकाय के लिए कार्य समीती भी गठित की है जिसमें बिधायक दल के नेता अलमगीर अलम राई सरकार के केमिने मंत्री रमेसवर उड़ा पुरमुक मंत्री मधुकोडा, सुकदेव भगत, अजय कुमार और कई अने नेता सामिल है जार्खन के अल्फ संख्यक अबादी वाले परखंडों को मिलेंगे केंद्र सरकार से 10 कडोर केंद्र सरकार द्वारा अल्फ संख्यक अबादी वाले परखंड को सिक्छा के परचार परसार के लिए रासी दी जाएगी परधान मंत्री जन विखाज सोहि ना के तहाद राशी दी जाएगी इसके लिए जहारकंद से 38 पर्खंड का चैन किया गया है इसके तहाद उन पर्खंडों का चैन किया गया है जहां 25 भीदी अलफ संख्यक अबादी है इन परखंडों के कस्तूरबा गांधी बालिका बिद्यालाय का चयान इस स्योजना के तहत किया गया वहीं सेक्षनिक विकास के लिए इन बिद्यालियों को 10 को रुपे तक दिये जाएंगे जार्खन के 16,000 इसकूलों में खेल का मैदान नहीं सरेरिक सिक्षक केवल 648 जार्खन के सभी बिद्यालियों में खेल सिक्षक का पद तक सिरिजित नहीं है पराथमिक बिद्याले में भी आज तक खेल सिक्षक के पद रिजन के परक्रिया सुरू नहीं की गई राजे में 635 पलस टू स्कूल है इनमें 67 बिद्याले एकिक्रित बिहार के समय के है पलामू में मैदूरी भुक्तान को लेकर विधायक आवास का घिराव पलामू टाइगर रिजर्ब में कारणत मैदूरों ने जारकन वन स्रामिक यूनियन के तत्वधान में पुर्वर निर्धारित कारक्रम के तहस सनिवार को विधायक रामचंदर सिंग के आवास पर घिराव किया इस दोरान लंबित मैदूरी भुक्तान को अभिलम कराने की मांग की गई साथ ही यह कहा गया है कि जब से पलामू टाइगर रिजर्ब में मैदूर के रूप में कारणत है अब तक कभी भी नियमित रूप से मैदूरी का भुक्तान नहीं हुआ है इस कारण मैदूरों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ता है PTR के मैदूर जंगल और जानवर बचाने के लिए जान जोखे में डालकर रात दिन मेंनत करते रहते है इसके बावजूद इसके वन प्रवंधर के द्वारा मैदूरी भुक्तान में सक्रेता नहीं दिखा जाती है समय पर मैदूरी भुक्तान नहीं होने के काराण कोई मैदूरों के घरों में चूले भी नहीं जल पाते है रांची हिंसा मामले में CBI से हो सकती है जानच जारखन हाई कोड के चीफ जश्री डाक्टर रवी रंजन वजश्री एसन परसाज की खंट पीट में रांची हिंसा की NIA जाच को लेकर दाखिर जनीत जाच का पर सुनवाई हुई सुनवाई के बाद आदालत ने मामले में राजिक गिरी सचीव और डिजीपी को तलब किया है आदालत ने मौखिक रूप से कहा है कि मामले की जाच में बिरोधा भास है ऐसा परतीत होता है कि सरकार ही सही जाच नहीं चाहती क्योंकि इसे जुड़े कुछ मामले की CID जाच र में अपने ब्यान से पल्टी सरकार जारखन हाई कोट के चीफ जर्टी डक्टर रभी रंजर्व जर्टी एसन परसाद की खंट पिठ में एफ एसल में नियुक्त को लेकर सुनवाई हुई अदालत ने इस दोरान राज सरकार द्वारा दिये गए जवाब पर करी नराजगी जताते हुए 50 रुपे का हरजाना लगाया हलाकि सरकार के बार-बार आगरा करने पर अदालत ने समंधित आदेश को वापस ले लिया है अदालत की नराजगी इस बात पर थी कि 2 दिसंबर को सरकार के ओर से एफ एसल में चतूत वर्ग पद पर नियुक्ती के लिए जएस एसी को अधिवचना भेज दिये जाने की बात कही गई थी जबकि एक सब्ता के अंदर सुक्रवार को होई सुनवाई में सरकार की ओर से कहा गया है की जैसे एसी तिरिती वर्ग के पद पर नियुक्ती कर सकती है ऐसे में अब चतूत वर्ग के पद विभागिये अस्तर पर भरे जाएंगे गुमला में सलक पर मिले दो यूकों का सव ग्रामिनों ने की तोड़ फोर जारखन के गुमला जिले के बसिया थाना इस्थी तक कलिंगा गाउं की मुखे सलक पर दो यूकों के सव मिलने के बाद हंगामा हो गया ग्रामिनों ने गुसा में आकर जम कर हंगामा किया मौके पर पहुँच कर पूलिस ने लोगों को सांथ कराया युवक के हत्या की गई है जनकारी के अनुसार डूमर टोली निवासी सेख दिलसाद उर्फ जेरकू 25 वर्शिये और किंदिर केला गाओं के अपसर खान 25 वर्शिये का सो मिले है वही सलक पर बाइक भी मिली है दोनों बाइक से जा रहे थे सो मिलने के बाद ग्रामिन आक्रोसित हो उठे लोगों का काना है कि ये सलक दुरखाटना नहीं है लोगों ने कलिंगा के समीप रावर किला राची मार्ग जाम कर दिया है जारखन के कई जीला में कोहरा है जारखन में राची और आसपास के ठंड का परभाव बढ़ गया है राची मौसम केंद्र के अनुसार आसमान में बादल छाय रहने की वज़ा से अगले 4-5 दिनों तक नुटन तपान में बिरिदी होगी बताद चक्रवाती तुफान, मेडियूस और उतर पचिम दिशा से आ रही सर्द ठंड होग परभाव से राची सहित राज के जायतर इलाकों में ठंड का परभाव देखा जा रहा है राची में सूबह की सुरुवात घने कोहरे और धुंद से हुई है आसमान में छीटफुट बादल की वज़ा से धूप नहीं निकली इसलिए लोगों को ठंड का असास ज्यादा महसूस हुआ है कोलकात्ता पूलिस के अफसरों से पुष्टाश करेगी सीबियाई अधिवक्ता राजीव कुमार से जुड़े कैस कांड ममले में अब सीबियाई की टीम कोलकाता पूलिस के अधिकारियों से पुष्टाश करेगी राजीव कुमार ने पुष्टाश में सीबियाई को बताया था कि सोनु अगरवाल ने अमित अगरवाल से मद्यस्ता कराई थी बताते जार्खन हाई कोट के सिनियर अधिवक्ता राजीव कुमार से जुड़े के सकान ममले में अब CBI की टीम पचिम मंगाल का रूख करेगी इस ममले में CBI ने रांची जेल में बंद कुलकाता के कारोबारी अमित अगरवाल और जमानत पर जेल से बाहर आय अधिवक्ता राजीव कुमार से पुष्टाच कर चुकी है पावर पलांट में कोईले की जगा बायो मास का उप्योग पर कारेसला थर्मल पावर पलांट में यूज होने वाले कोईले की जगा बायो मास के जरिये बिली उत्पादन पर जोड़ दिया जा रहा है भाविस में कोईले की होने वाली कमी और फॉसलों के आवसेस को जलाने से होने वाले परदूसन से पर्यावरन को बचाने को लेकर भारत सरकार ने मिशन समर्थन प्रोजेक्ट लॉंच किया है जर्खन की जमीन पर उतारने की त्यारी शुरू कर दी गई है भारत सरकार के विद्यूत मंत्राले ने समर्थन मिशन के तहद इस मत्वकांची प्रोजेक्ट को पूरा करेगा इसके ताथ सुक्रवार को थर्मल पावर प्लांट में बायो मास के उप्योग के लिए पिलेट उत्पादन की जनकारी उध्यमियों को दी गई है मिशन दुहजर चुनाव में जुटी ज्ञारखन बीजेपी और मिशन दुहजर चुबिस के लक्षो को तै करने को लेकर दिली में बीजेपी केंद्री नेताओ के साथ परदेश अध्यक्त दीपक परकास और संगठन महामंत्री करमबीर की अहम बैठक आविजित की गई इस बैठक में ज्ञारखन की 14 सीटे जीतने का लक्ष तै किया गया है इसके अलावे केंद्र सरकार की ओर से संचालित जोजना की जनकारी जनता तक पहुचाने को लेकर परदेश अस्तर पर कारेकरम की रूप रेखा तयार करने का निदेश दिया गया है धन्यवाद